जय हिंद दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel SG STUDY पे। दोस्तों इस वीडियो में बात करेंगे Indian Navy MR नई भर्ती 2022 के बारे में। दोस्तों बहुत सारे कैंडिडेट बोल रहे थे कि सर Indian Navy MR का न्यू वैकेंसी कब तक देखने को मिलेगा, इस पे एक वीडियो बना दीजिए। इससे पहले मैंने इस पे एक वीडियो बनाया था, लेकिन बंदे देखते नहीं है वो वीडियो, लेकिन फिर से डिमांड कर देते हैं कि सर एक वीडियो बनाकर आप मुझे बताइए। तो मैं आप लोग को इस वीडियो में अच्छे तरीके से इस भर्ती के बारे में क्लियर करने वाले हैं, तो वीडियो को आप लोग पूरा ज़रूर देखिएगा और चैनल पर नया हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस ज़रूर कर लीजिएगा। चलिए हम लोग बात करते हैं Indian Navy MR की नई भर्ती के बारे में। दोस्तों देखिए, Indian Navy MR की नई भर्ती आप लोगों को देखने को नहीं मिला है इस साल में, आप लोग को पता होगा पिछले साल वैकेंसी आई थी, लेकिन इस साल आप लोग को एक भी वैकेंसी देखने को नहीं मिला है। तो वैकेंसी आप लोगों को कब तक देखने को मिलेगा इस चीज़ पे बात करेंगे, ठीक है। जैसे कि आप लोग को पता है कि अभी हाल फिलहाल में क्या हुआ था, अप्रैल माह में आप लोग का इसका नोटिफिकेशन भी आया था, इंडियन नेवी डबल ए और एसएसआर का नोटिफिकेशन रिलीज हुआ था, ठीक है। इस बात को आप लोगों को पता होगा अच्छे तरीके से, लेकिन एमआर का उस समय नहीं आया था नोटिफिकेशन। लेकिन डबल ए और एसएसआर का तो नोटिफिकेशन आया, लेकिन इसको क्या कर दी गवर्नमेंट ने, फिर से इस नोटिफिकेशन को वापस ले लिया और ये नोटिफिकेशन नेवी के ऑफिशियल वेबसाइट पे नहीं दिखा, जबकि नोटिफिकेशन बिल्कुल रियल थे। ऐसा क्यों किए गवर्नमेंट, वो अभी तक किसी को पता नहीं है। उसके बाद अभी देखोगे जून महीना आ चुका है, लेकिन डबल ए और एसएसआर का वैकेंसी देखने को नहीं मिला है। सबसे पहले डबल ए और एसएसआर की वैकेंसी आएगी, तभी जाके एमआर की वैकेंसी आएगी दोस्तों, इस बात को आप लोग याद रखिएगा। अब देखो कि एमआर की वैकेंसी कब तक आ सकती है, इस बात पे हम लोग बात करेंगे। ऑनलाइन फॉर्म कब से फिलअप होगा, और आप लोग के मन में जो सबसे बड़ा डाउट चल रहा है वो है दोस्तों कि सबका एडमिट कार्ड आएगा या नहीं आएगा। एडमिट कार्ड आएगा तो परसेंटेज बेस पे आएगा, और आएगा तो कितने परसेंट पे आएगा, वो सब कुछ आपको मैं बताऊंगा। सबसे पहले हम लोग आप लोग को बता दें दोस्तों, इसका जो है ऑनलाइन फॉर्म की अभी कोई भी अपडेट नहीं है। सबसे पहले बात आप लोग ध्यान में रखो, अभी जून महीना यहाँ पर चल रहा है, अभी आना होता तो अभी तक आ जाना होता, जून का फर्स्ट वीक यहाँ पर हो चुका है। और अभी जो वैकेंसी आप लोग को देखने को मिलेगा वो देखने को मिलेगा दोस्तों अक्टूबर बैच, यानी कि navy MR अक्टूबर बैच का अभी वैकेंसी निकलेगी, इनको अक्टूबर में ज्वाइनिंग लेना होगा, लेकिन अभी तक देखने को नहीं मिला है। और डबल ए और एसएसआर का जो आने वाला था वो आने वाला था अगस्त बैच, जो कि अभी तक वो भी देखने को नहीं मिली है। ये बात को आप लोग ध्यान रखिएगा। तो वैकेंसी आप लोग को जून में देखने को मिल सकता है या तो जुलाई में देखने को मिलेगा। अब मैं ऐसा बोल रहा हूँ, आप लोग बोलोगे हर यूट्यूबर ऐसे ही बोलते हैं कि अगले महीने अगले महीने, तो दोस्तों अभी कोई भी कंफर्म डेट नहीं है, सभी आपको ऐसे ही बताएंगे। ऑफिशियल जैसे ही आएगा मैं आपको बताऊंगा, लेकिन जून तक वेट करो। डिफेंस के अंदर हलचल अभी चल रही है, टीओडी को लेकर आप लोग को पता है, टीओडी पे वीडियो भी मैंने बनाया, तो ये अभी जल्द लागू होने वाला है। जैसे ये लागू हो जाता है ऑफिशियल वेबसाइट पर तो वैकेंसी जल्द आप लोगों को देखने को मिल जाएगी, ठीक है। अब ऑनलाइन फॉर्म कब होंगे, तो जून में अगर आ जाती है तो भाई जो भी एक, मतलब फॉर्म रिलीज होता है, ठीक है, किस डेट को आते हैं, उससे पाँच या दस दिन बाद फॉर्म फिलअप होते हैं और टाइम भी बहुत कम मिलते हैं। तीन दिन तक आप Indian Navy एमआर का फॉर्म फिलअप करोगे और सर्वर बहुत बिजी होती है। तो मैं बोलूँगा कि पहला दिन ही कोशिश करना कि फॉर्म को आप लोग फिलअप कर लेना, आप लोगों के लिए बेहतर रहने वाला है, ठीक है। अब बात करते हैं इसमें योग्यता क्या रहता है। सबसे पहले योग्यता दसवीं पास है, आप किसी भी बोर्ड से दसवीं पास हो आप इस फॉर्म को फिलअप कर सकते हो, कोई दिक्कत वाली बातचीत नहीं है। अब देखो कि दसवीं पास हो लेकिन दसवीं में आप कितना मार्क्स मार्क्स है उस पर डिपेंड करता है। अब देखो किसी का नाइन्टी परसेंट होता है, किसी का नाइन्टी फाइव परसेंट होता है, किसी का सौ परसेंट होता है मेरे भाई, तो किसी का होता है क्या चाहिए पचास परसेंट ही होता है और साठ परसेंट ही होता है। तो इस हाल में क्या होगा कि एडमिट कार्ड सबका आएगा या नहीं आएगा। देखो मेरे भाई, अगर नोटिफिकेशन आया, नोटिफिकेशन वही रहने देते तो हो सकता था चांस कि उस नोटिफिकेशन बताया गया था कि सबका एडमिट कार्ड नहीं आएगा, लेकिन नोटिफिकेशन को ये वापस ले रहे हैं, फिर से नोटिफिकेशन आएगा। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि एडमिट कार्ड दोस्तों देखने को मेरे को मौका मिल सकता है कि सबको, और सारे बच्चे डिमांड भी कर रहे हैं कि सबका एडमिट कार्ड आए। परसेंटेज बेस पे जो खेल रखा गया है Indian Navy एमआर का एडमिट कार्ड के लिए वो हटा दिया जाए और मौका सबको समान मिले, सब इंडियन नेवी का एग्जाम दे, ठीक है। तो हो सकता है कि सबका एडमिट कार्ड का कार्ड आए और ये परसेंटेज वाला खेले वो खत्म हो जाएगा, ठीक है। अब बात करते हैं Age limit को लेकर, क्योंकि मेन जो मुद्दा है वो है Age limit को लेकर। Age limit सत्रह से बीस वर्ष के बीच में रखा गया है, ठीक है। तो सत्रह से बीस वर्ष के बीच में अगर आप लोग का एज आता है तो ईजिली Indian Navy एमआर का फॉर्म फिलअप कर पाओगे। अगर इसके बीच में नहीं आता तो आप फॉर्म को नहीं फिलअप कर पाओगे। अब एज कितना से कितना के बीच में होना चाहिए, अगर दिक्कत है तो कमेंट सेक्शन में कमेंट करके पूछ लीजिएगा, या आप मुझे इंस्टाग्राम पर अभी तक फॉलो नहीं किए हो तो फॉलो कर लेना और पूछ लेना, मैं ज़रूर रिप्लाई दूंगा। बाकी बात, आप लोग सपोर्ट नहीं कर रहे हो यार, फटाफट से जाके Second Channel को सब्सक्राइब कर लो। जैसे यहाँ पर आप लोग अपना सपोर्ट दिखा रहे हो वैसे जाके आप लोग अपना Second Channel पर भी जाके सपोर्ट दिखाओ। Second Channel का लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हूँ, जाओ वीडियो देखो, बहुत अच्छी अच्छी वीडियो वहाँ भी देखने को मिलेगा। और इस वीडियो को जितना हो सके उतना शेयर कर दीजिएगा अपने दोस्तों के साथ, जिससे कि उनका भी जो डाउट था Indian Navy एमआर को लेकर वो सारा डाउट क्लियर हो जाएगा और वो अब दोबारा क्वेश्चन नहीं करेंगे। अब इसके रिगार्डिंग कुछ भी अपडेट आता है ऑफिशियल तभी जाके वीडियो बनेगी, उससे पहले वीडियो भी नहीं आने वाला है इसके ऊपर, ठीक है। सो जो भी डाउट है इंस्टा पे पूछ लेना, या और टेलीग्राम को ज्वाइन करना बिल्कुल मत भूलना, लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका दे रखा हूँ, या टेलीग्राम पे जाके search कर लेना SG STUDY, क्योंकि यहाँ हर study material Indian Navy MR का बिल्कुल फ्री में मिल जाएगा आप लोग को, ठीक है। तो ज्वाइन जरूर हो जा हो जाना। मिलता है मेरे को और न्यू वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।